हेलो दोस्तों, मैं करण सोन, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel cricket G में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं batting tips के ऊपर। दोस्तों, अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हो तो यकीन मानो आप अपने गेम में बहुत ज़्यादा सुधार कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको फिट होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप फिट नहीं हैं तो आप मैदान में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाएंगे, इसलिए आप अपने आप को हमेशा स्वस्थ एवं फिट रखिए। दूसरा, आपको अपने बल्ले पर पकड़ मजबूत होनी चाहिए, उस पर आपका नियंत्रण होना भी आवश्यक है। आपको बैट पकड़ने का सही तरीका सीखना होगा और इस पर अपनी ग्रिप अच्छी करनी होगी। ध्यान रहे कि आपका हमेशा लगभग एक ही तरह का बैट इस्तेमाल करें, कभी हल्का कभी भारी बैट बदलते रहने से आपका हाथ बल्ले पर सेट नहीं हो पाएगा। तीसरा, आपको स्टैंडिंग पोजीशन एकदम ठीक होनी चाहिए। गेंदबाज के सामने पूरे विश्वास के साथ खड़ा होना ज़रूरी है, तभी आप अपने ऊपर से दबाव कम कर निश्चित होकर बल्लेबाजी कर पाएंगे। चौथा, आपकी आंखें हमेशा बॉल पे होनी चाहिए, न कि बॉलर पे। आपको बॉलर के उंगलियों को देखना है कि क्या वह आउट Swing करा रहा है या इन Swing या कोई और बॉल, जिससे आपको पहले ही पता चल जाएगा कि बॉल यहाँ को आने वाली है और आप अपने आप को उसी हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जिससे आपको शॉट खेलने में और भी आसानी होगी। और आपकी नज़रें अंतिम समय तक बॉल पे होनी चाहिए ताकि आप अच्छे से बॉल को जज कर सकें। शॉट सिलेक्शन सही से करें। अच्छी बैटिंग करने का सही तरीका यह है कि आपको अपनी शॉट सिलेक्शन सही करना होगा। मान लीजिए अगर आप बॉल बहुत ज़्यादा शॉर्ट है तो आपको हुक मारना होगा और बैक फुट पर खेलना है, लेकिन अगर बॉल फुल लेंथ की है तो आपको फ्रंट फुट पर खेलना है, जिसकी वजह से आप बढ़िया क्रिकेट शॉट मार पाएंगे। हमने देखा है कि बहुत से ऐसे बल्लेबाज गलत शॉट सिलेक्शन की वजह से आउट हो जाते हैं और ऐसी गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। और इससे बचने के लिए आपको बॉलर पर ध्यान रखना है कि वह किस तरीके की बॉल आपको कर रहा है। दोस्तों, छठी चीज़ है वह है फील्डिंग को ध्यान में रखें। दोस्तों, आपने देखा होगा कि महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली और महेंद्र सिंह धोनी बीच-बीच में क्रिकेट फील्डिंग पर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। वह लोग देखते हैं कि फील्ड किस और फील्डर मौजूद है या नहीं। जिस जगह पर फील्डर मौजूद नहीं होता वह लोग उसी दिशा में अपना शॉट मारते हैं। यह बैटिंग करने का बहुत ही बढ़िया टिप्स है जो आपको भी फॉलो करना चाहिए, क्योंकि खाली स्थान पर अगर आप अपना क्रिकेट शॉट मारेंगे तो आपकी गेंद चौका या छक्का जाने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और आपका कैच आउट होने का चांस भी कम हो जाता है। हमने कई बार देखा है कि मैच की अंतिम सिचुएशन में जब कोई छक्के मारने की ज़रूरत होती है, उस समय अगर आप बढ़िया जगह पर क्रिकेट शॉट नहीं मारते हैं तो आपको आउट होने का खतरा हो जाता है।
इसलिए अगर आप फील्डिंग पर सही से ध्यान लगाए हुए रहेंगे तो आपको पता रहेगा कि आपको किस दिशा में मारना है, ताकि आप कभी भी कैच आउट ना हो पाएँ। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपके लिए हमारी यह वीडियो हेल्पफुल रही तो यार लाइक ज़रूर करना और ऐसी ही क्रिकेट से रिलेटेड वीडियोस आगे और पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।